हर्याणा में नए सीएम का एलान हट्टर ने दिया इस्तिफा सैनी नेली शपत 24 गंटे से भी कम में कैसे बदली हर्याणा की सियासर आखर क्यूं तूट गया गठबंदन और फिर से कैसे बन गई बीजेपी की ही सरकार ये सब कुछ आज मैं आपको बताने वाली हूँ तो चलिए शुरू करते हैं बात चुनाव की अब ये सारी उठापटक शुरू होती है लोकसभा चुनाव की सीट शेरिंग की बातचीत से सूतर ये बताते हैं कि उपमुख्य मंत्री रहे दुशन चोटाला ने जेपी नड़ा से मुलाकात की और हिसार के साथ साथ भिवानी महेंद्रुगर लोकसभा सीट पर दावेदारी कर दी लेकिन अंदर खाने ही खबर ये भी मिले कि बीजेपी इसके लिए तैयार नहीं हुई यहीं से बात इतनी ज्यादा बिगड़ती चली गई और फिर नतीजा गटबंदन तूट गया लेकिन सवाल ये है और होना भी चाहिए कि अगर बात सिर्फ बीजेपी और जेजेपी की गटबंदन की थी तो फिर आखिर खटर ने इस्तिफा क्यों दे दिया इसके कई सारे कारण है जो अब एक एक कर में आपको बताती हूँ सबसे बड़ा कारण जो रिपोर्ट्स में दावा किया गया वो ये है कि बीजेपी वहाँ एंटी इंकमबेंसी से जूज रही है अब थोड़ा सा आपको और समझाओं तो कुछ मुद्दे भी है जो इतनी सुर्ख्यों में रहे कि लगा सरकार को डेंट पहुचा सकते हैं जैसे 2020 का किसान आंदोलन, 2023 में पहलवानों का मुद्दा और एक बार फिर से किसानों का दिली चलो मार्च तो इस फेर बदल के पीछे एक सोची समझी रणनीती दिखाई देती है लेकिन एक सवाल ये कि नायप सिंग सैनी की नाम की घोशना के साथ उठा वो सवाल ये था कास्ट फैक्टर का आकर क्यों जाट बहुल हरियाना जहांके रजनीती जाटों के इर्द गिर्द रही है तो कैसे बीजेपी ने चुनाओ के इतना करीब OBC वाला एदाव चल दिया है लेकिन आप ये भी समझ लीजे कि सब कुछ एक दिन में नहीं हो गया इसके पीछे कई सारी वजा है जो ये बताती है कि सोची समझी रणनीती के तहत किया गया है लेकिन सबाल वही कि आखर क्यों नायप सिंग सैनी मैं आपको बताती हूँ 2014 में मुखे धारा में वो राजनीती में आते हैं और फिर कभी पलट कर उन्होंने पीछे नहीं देखा वक्त बीटता गया समय समय पर उनका कद भी बढ़ता चला गया 2014 में विधाय, 2016 में राज्य मंत्री, फिर 2019 में कुरुक्षेत्र से लोकसभा का चुनाव उन्होंने लड़ा फिर प्रदेश अध्यक्ष और फिर मुखे मंत्री तक का ये सफर संग्ठन का लंबा अनुभव होने का उनको एक फाइदा मिला है अब 2023 में उनके नाम ने तब चौका दिया जब ओम प्रकाश धनकर की जगा किसी जाटनेता को नहीं बना कर नायप सिंग सेनी को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया गया तब ही से बीजेपी रणनीती समझ में आने लगी अब जो आकरा बताया जाता है उसके मुताबिक OBC लगभग 8 फिसद समुदाय हर्याना का जो 3-4 लग सबसीटों को सीधा प्रभावत करता है अब ये वक्त भी वो है जब जाते कर जन्गरना और OBC मुद्दे को लेकर हर्याना में कॉंग्रिस बीजेपी पर बहुत जबर्दस हमलावर है तो इस पूरे समुदाय को कैसे साधा जाए इसी के लिए एक बड़ा मास्टर स्टोक है लेकिन ये भी तेह है कि कैडर को मजबूत करने के साथ साथ एक बड़ी जिम्मदारी नायप सिंग सेनी पर होने वाली है और होगी भी इसी लिए चुकि अब देखिए आचार सहिता कभी भी लागू हो सकती है और फिर खर्तर के लोकसभा चुनाओ लड़ने के भी आसार है वक्त ये तेह करेगा कि बीज़ेपी को ये जो दाव है वो कितना मुफीत साबित होता है और इसके लिए इंतजार लोकसभा चुनाओ 2024 के नतीजों का करना होगा लेकिन आप ये मान कर चलिए कि भारते जनता पार्टी चुकि सबसे जरूरी ये है कि हर्याणा में 2019 में लोकसभा का भी चुनाओ और विधान सभा का भी चुनाओ यानि कि जब अब 2024 फिर से है तो वहाँ पर विधान सभा का भी चुनाओ होना है चुकि अचार सहीता लग जाने वाली है अभी ही यहाँ पर लोकसभा का चुनाओ भी 10 सीटे जो आप सोचिए पिछली बार क्लीन स्वीप किया भारती जनता पार्टी ने तो अब एक इस्तिती तो ये कहती है कि BJP यहाँ पर जो अपना ही रेकॉर्ड था उसे दोहराने की तर्यारी में है पिछली बार अगर वोट फीसद की अगर मैं बात करूं तो वो कैसे जादा डबल हो जाए या और स्ट्रॉंग हो जाए ये BJP की कोशिच रहने वाली है इसलिए सबसे बड़ा कारण ये रहा कि BJP और जेजेबी और आप एक बार याद करिए 2023 में कुछ ऐसी खबरे सामने आने लगी कि लगा कि जेजेपी और बीजेपी के क्या गट बंदन टूट जाने वाला है चूंकि कुछ इस तरीकी की बयान बाज़ी हुई और इसलिए माना ये जा रहा था कि BJP जब बहुत मजबूत इस सिती में है दस की दस जो लोग सभा सीटे जब बीजे जेटों की मांगती तो BJP इस वक्त किसी भी रूप में यहां पर रिस्क लेने के मोड में नहीं दिखाई दे रही थी और यही नतीज़ा रहा कि BJP ने एक बड़ा दाव चल दिया अब आप ये भी जानिये कि जो राजनीती है हर्याना की वो हमेशा जाटों के इर्दगिर जानी की हर कोई जाटों को कैसे साधा जाए इसकी तयारी में रहता है अब यह लगबख 24 से 25 वीसद बताया जाता है वहां पर जो जाट समुदाए का प्रभाव है अब जैसा मैंने आपको जाट के बारे में बताया तो जाट वोटर है वो भी किसी ना किसी रूप में बटा नहीं है तो बीजेपी ने कोशिश ये की है मास्टर स्ट्रोक ये चला है कि आप जो OBC समुदाये उसको पूरी तरह से अपने कबजे में कर लिया जाए यानि कि अपने पाले में कर लिया जाए और जाट तो बीजेपी के साथ की लिहाज से तो मजबूत है ही लेकिन यही OBC प्रक्टर साधने के लिए नायप सिंग सैनी एक नया नाम एक बड़ा नाम यहां से निकल कर सामने आया जो अब हारियाना के मुख्यमंत्री बन चुके है लेकिन इसके बाद बीजेपी को इसका क्या फायदा या क्या नुकसान होता है इन सब के लिए इंतजाद 2024 लोकसबा चुनाओं के नतीजों का करना होगा